Hello everyone, my name is Vikas and welcome back to my channel. तो जैसे कि आप सब जानते हैं, निफ्टी में आज हो गया बहुत ज़्यादा बड़ा गैप डाउन, ये मेरी सोच से भी ज़्यादा था। खैर निफ्टी के अंदर आज की मूवमेंट क्या रही थी कि निफ्टी पहले इतना बड़ा गैप डाउन खुला, फिर उसके बाद सीधा ऊपर, और ऊपर के बाद फिर आज दोपहर के बाद ये पूरा वॉलेटाइल के अंदर निकल गया। खैर अब देख लेते हैं कि कल ऐसे कौन से निफ्टी के अंदर लेवल हो सकते हैं जिन पे हम ट्रेड कर सकते हैं। उससे पहले ये जान लेते हैं कि जो स्टॉक्स मैंने कल बताए थे उसमें किस तरह की मूवमेंट रही है। पहला स्टॉक था हमारे पास अंबुजा सीमेंट। इसके अंदर मैंने कहा था जैसे ही ये 513 515 के आसपास हमको मिलेगा हम इसके अंदर बाइंग बनाते। अगर कहीं बाइंग करते तो पहले कैंडल के अंदर ही हमको टारगेट मिलता, उसके बाद पूरा दिन रेंज के अंदर रह गया। नेक्स्ट स्टॉक था विप्रो। विप्रो के अंदर मैंने कहा था कि जैसे ही अगर हमें रेजिस्टेंस के पास अगर ओपन होता हुआ मिलेगा और यहाँ पे हमको कहीं नेगेटिव कैंडल मिलेगी तो हम इसके अंदर शॉर्ट साइड जाते और 400 तक के लेवल पर जाते, पर ये ओपन ही हुआ 400 पर और हमारा वो हमारा जो हमारा टारगेट था वहीं पे ओपन हुआ और वहीं से ओपन होने के बाद क्योंकि वहाँ पे टारगेट था और वहाँ से ऊपर जाने चांस थे और वैसा ही हुआ, ये अपने टारगेट और यहीं सपोर्ट के पास ओपन हुआ और यहीं से सीधा ऊपर जाना शुरू हुआ। इसमें भी अगर हम बाइंग साइड जाते तो हम लोग आराम से पैसा बना सकते थे। अगला स्टॉक था माइंट्री। माइंट्री के अंदर मैंने कहा था कि अगर ये रेंज जैसे ही ब्रेक करेगी हम इसके अंदर बाई साइड जाने वाले थे बत्तीस सौ सतासी के ऊपर, अगर बाइंग करते प्रॉफिट निकाल लेते। अगला स्टॉक था डिविज लैब। डिविज लैब के अंदर मैंने कहा था कि जैसे ही अगर ये इसके ऊपर जाएगा तब हम बाय करेंगे, नहीं तो हम सेल नहीं करेंगे, इग्नोर कर देंगे इसको। अगला स्टॉक था कोल इंडिया। कोल इंडिया के अंदर मैंने कहा था अगर ये डब्ल्यू पैटर्न हमको ब्रेक होता हुआ मिलेगा तब जाके इसके अंदर हम बाइंग करते हैं। इसने ब्रेक तो किया पर एक भी कैंडल क्लोज नहीं दी तो हम इसके अंदर बाइंग नहीं किया और ये कहीं ना कहीं एक रेंज के अंदर आ गया। हाँ, इस बात का मेरे एक बात ध्यान रखना कि जो स्टॉक मैं बताता हूँ इनमें मान लो कि जो आज स्टॉक नहीं चल पाया उनको लिस्ट में रखा करो, ताकि वो कभी कभार ऐसा होता है कि अगले दिन मूवमेंट कर जाते हैं वो स्टॉक जो आज मूवमेंट नहीं, जैसे कोल इंडिया आज मूवमेंट नहीं किया है, कहीं ना कहीं क्या पता वो कल मूवमेंट कर जाए। ऐसे मैंने देखा है, ऑब्जर्व किया है तो मैं आपको बता दिया। तो चलिए अब देख लेते हैं कि निफ्टी में ऐसे कौन से की लेवल है जहां पे हम कल ट्रेड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं आज इतना बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ और गैप डाउन ओपन होने के बाद सीधा ऊपर और उसके बाद सेकंड हाफ हमारा पूरा वोलेटिलिटी के अंदर रह गया। अब अगर कल ये फ्लैट ओपनिंग होती है तो हम इंतजार करेंगे कि जैसे ही हमारा आज का जो हाई है वो टूटेगा हम इसके अंदर बाय साइड के अंदर बिल्कुल जाएंगे। ठीक है, हमारा जो टारगेट होएगा वो होएगा सत्रह चार सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ के बीच का हमारा एरिया जो होगा वो हम लोग टारगेट रख सकते हैं। अब देख लेते हैं कि अगर सपोज ये फ्लैट ओपनिंग ना होके गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो क्या करेंगे हम, पहले यहाँ से यहाँ तक तो बाइंग रखेंगे, उसके बाद कहीं ना कहीं हमको अगर कोई एम पैटर्न मिलता है ऊपर साइड तो हम इसके अंदर सेल साइड में जा सकते हैं, पर हाफ क्वांटिटी के अंदर जाना, क्योंकि मार्केट में अभी एक आज जो आया बहुत ही तगड़ा बाइंग प्रेशर है अभी भी, तो इस करके हाफ क्वांटिटी के अंदर सेल साइड जाना। हाँ, अगर सपोज कल यहाँ गैप डाउन खुल जाता है या फिर यहाँ कहीं मिल जाता है तो ये हमारा जो आज का स्विंग है जब तक ये डाउन साइड में ब्रेक ना करे तब तक हम सेल नहीं करेंगे। अगर ये हमें यहीं खुल जाता है और यहाँ कहीं हमको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देता है, जो हमारा आज का जो स्विंग लगाया ये वाला स्विंग, यहाँ कहीं अगर ये सपोर्ट लेता हुआ मिल जाता है और डब्ल्यू पैटर्न बनता है तो हम तो भी हम इसके अंदर बाइंग साइड जा सकते हैं। ठीक है।
तो चलिए अब देख लेते हैं बैंक निफ्टी को। बैंक निफ्टी में अगर हम देखेंगे तो बैंक निफ्टी के अंदर भी इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद ये कहीं ना कहीं अपने ये जो ट्रेंड लाइन हमें चलती जा रही पीछे से यहाँ पर आके सपोर्ट लिया, ठीक है। अब अगर देख लेते हैं कल इसके अंदर हम किस तरीके से ट्रेड करेंगे। इसने सपोर्ट लेने के बाद, इसने पहले कैंडल सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया और फिर निफ्टी की तरह ये भी एक वोलेटिलिटी के अंदर खत्म हो गया। अब कल अगर देखेंगे, कल हमारे पास क्या होगा, अगर ये सपोज फ्लैट ओपनिंग होती है और हमारा ये जो हमारा हाई है, आज का हाई है, जैसे इसको क्रॉस करेगी हम इसके अंदर बाय साइड जा सकते हैं। हाँ, ये जो हमारा एरिया हो सकता है ये एक माइनर रजिस्टेंस का काम कर सकता है। अगर ये इसको कल तोड़ देगा तो हम अपने फुल क्वांटिटी के अंदर अप साइड के अंदर ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर सपोज देखते हैं कि अगर कहीं गैप अप ओपन हो जाता है इस एरिया के पास तो ये रजिस्टेंस है जो इसको मार्क करके रखना, ठीक है। अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो कहीं ना कहीं अगर हमको यहाँ एम पैटर्न मिलेगा, ओनली एम पैटर्न मिलेगा, तब ही इसको हम सेल साइड करेंगे, वो भी हाफ क्वांटिटी के अंदर, फुल नहीं करना। हाफ क्वांटिटी के अंदर मिलेगा सेल करेंगे, नहीं तो हम नहीं करेंगे। ऊपर जाएगा, अगर यहाँ ऊपर इसको ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है तो फिर तो हम बाय कर बाय साइड जाने वाले हैं बिल्कुल, ठीक है। अब अगर देखते हैं अगर कल ये गैप डाउन ओपन हो जाता है यहाँ कहीं, तो इंतजार करेंगे कि प्राइस इस ट्रेंड लाइन के आसपास दोबारा से आकर सपोर्ट ले और फिर यहाँ पे कोई डब्ल्यू पैटर्न बनाए तो हम यहाँ से बाय साइड इसके अंदर जाने वाले हैं, ठीक है। तो अब देख लेते हैं स्टॉक्स जिनमें कल इंट्राडे के लिए मूवमेंट हो सकती है। सबसे पहला स्टॉक है हमारे पास कोफोर्ज। कोफोर्ज की अगर बात करी जाए तो ये हमको नज़र आ रहा है कि एक रेजिस्टेंस के पास हवर कर रहा है प्राइस और आज मार्केट फुल ट्रेंडिंग है, क्योंकि आप सब देखेंगे कि सारी मार्केट गिर रही है पर निफ्टी आईटी अभी भी ऊपर साइड जा रही है। मैं आपको दिखा दूं, अगर चार्ट पे देखना चाहूँ तो मैं इंडेक्स दिखाता हूँ आप लोगों को। आप देख सकते हैं कि पूरा हर सब कुछ लाल पड़ा हुआ है सिवाय इसको छोड़ के। क्या है, निफ्टी आईटी है जो अभी भी ये पूरी ग्रीन नज़र आ रही है वन परसेंट। तो इस करके कोफोर्ज भी हमारे आईटी सेक्टर के अंदर ही आता है, इस करके कोफोर्ज और ऊपर से ये भी रेजिस्टेंस के पास खड़ा है, इस करके ये हमारी लिस्ट के अंदर है। तो कोफोर्ज के अंदर अगर हम देखें तो कल अगर क्या कर सकते हैं कि जैसा हम देख सकते हैं इसके अंदर बाइंग प्रेशर तो आज आया हुआ है। कल अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो हम इसके अंदर बाइंग एंट्री बनाएंगे, ठीक है। सेल साइड अगर मान लो सपोज ये रजिस्टेंस के पास हमारा जो अभी प्राइस खड़ी है, अगर यहाँ से रजिस्टेंस ले भी लेता है तो हम इसके अंदर हाफ क्वांटिटी रख के डाउन साइड में सेल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास L T T S. L T T S की अगर बात की जाए तो ये भी हमारा एक आई टी फील्ड से ही आता है। इसमें भी अगर हम देखें तो ये भी एक ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। कल अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है, जैसे ही हमारा ये लाइन क्रॉस करेगी हम इसके अंदर बाई साइड जाने वाले हैं पूरी तरह से। हाँ, अगर मान लो सपोज ये जो हमारा रजिस्टेंस ये कर कहीं यहीं से डाउन आ जाता है तो हम इसके अंदर हाफ क्वान्टिटी रख के सेल भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला स्टॉक देख लेते हैं। अगला स्टॉक हमारे पास है एल टी, ये भी हमारा आईटी सेक्टर से ही आता है। इसके अंदर इसके अंदर अगर हम लोग देखें तो ये भी एक नीचे ऊपर और फिर यहाँ पे एक हमको एक एम पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। कल अगर सपोज ये इसको ब्रेक करता है तो हम डाउन साइड के अंदर सेल करेंगे। अगर ये इसको ऊपर क्रॉस कर देता है तो हम इसके अंदर बाइंग साइड जा सकते हैं, अराउंड इस लेवल तक के लिए इसके अंदर हम बाइंग बना सकते हैं।
नेक्स्ट स्टॉक है एसआरटी। अगर इसको हम देखा जाए तो ये भी हमको नज़र आ रहा है कि ये भी अपने ट्रेंड लाइन पे आज सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया है, फिर नीचे और एक नज़र आ रहा है ऐसे पैटर्न के अंदर। कल अगर हम लोग क्या कर सकते हैं, कल अगर ये जैसे ही हमारा आज का जो हाई है, मतलब सुबह सॉरी ये वाला स्विंग जैसे ही ब्रेक करेगा, हम इसके अंदर अपनी भाव क्वांटिटी के अंदर बाय कर सकते हैं। और अगर ये इसको नीचे आ जाता है तो इग्नोर करना, जब तक ये नीचे वाले ट्रेंड लाइन ब्रेक ना करे। ये ब्रेक करने के बाद हम इसके अंदर सेल साइड जा सकते हैं। तो ये कुछ स्टॉक्स और बैंक निफ्टी निफ्टी पर मेरी एनालिसिस थी। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी एनालिसिस अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो कर दे लाइक, चैनल कर ले सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में। Till then good bye, thanks for watching.